नमस्कार, आपके तारे में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं Praveen Mishra. किसी ने बहुत सुंदर कहा है, मिट्टी का मटका और परिवार की कीमत सिर्फ बनाने वाले को ही पता होती है, तोड़ने वाले को नहीं। अपने परिवार को हमेशा एकजुट रखने की कोशिश करिए तो आपकी निरंतर तरक्की होगी, आपका परिवार भी आगे बढ़ेगा और आप भी आगे बढ़ेंगे और आपको आगे बढ़ने में मदद करेंगे आपके तारे। आइए जानते हैं आज क्या है आपके तारे का संदेश आपके नाम, बताएंगे आपकी राशि के अनुसार। साथ ही आज के उपाय में होगा आपके लिए एक विशेष उपाय। तो जल्दी से शुरू करते हैं आपके तारे। सबसे पहले बात आज के पंचांग की। 20 अप्रैल 2023 दिन बृहस्पतिवार, वैशाख मास चल रहा है, कृष्ण पक्ष है, अमावस्या तिथि रहेगी सुबह नौ बजकर इकतालीस मिनट तक, फिर प्रतिपदा तिथि प्रारंभ हो जाएगी। अश्विनी नक्षत्र रहेगा ग्यारह बजकर ग्यारह मिनट तक, फिर भरणी नक्षत्र शुरू हो जाएगा। चंद्रमा मेष राशि में गोचर कर रहे हैं, भगवान सूर्य भी मेष राशि में ही गोचर कर रहे हैं। आज अभिजीत मुहूर्त का समय होगा सुबह ग्यारह बजकर चौवन मिनट से दोपहर बारह बजकर छियालीस मिनट तक। जो भी आपको महत्वपूर्ण काम करना है आप अभिजीत मुहूर्त में कर सकते हैं। राहु काल का समय होगा दोपहर एक बजकर अट्ठावन मिनट से दोपहर तीन बजकर पैंतीस मिनट तक। राहु काल शुभ नहीं माना जाता है, इसलिए राहु काल में कोई भी महत्वपूर्ण काम ना करें। दिशा शूल है दक्षिण दिशा, तो दक्षिण दिशा की ओर लंबी दूरी की यात्रा ना करें। आज का दिन बहुत महत्वपूर्ण है। साल 2023 का पहला सूर्य ग्रहण आज लग रहा है। ये जो सूर्य ग्रहण है महत्वपूर्ण क्यों है, आइए इसको समझते हैं। आज मेष राशि में सूर्य, चंद्रमा, बुध और राहु एक साथ होंगे और ये जो सूर्य ग्रहण है ये सुबह सात बजकर चार मिनट से शुरू होगा, तो ये दोपहर में बारह बजकर उनतीस मिनट में समाप्त होगा। इस सूर्य ग्रहण की कुल अवधि आज पांच घंटे चौबीस मिनट तक रहेगी। इतने लंबे समय तक ये सूर्य ग्रहण रहेगा, लेकिन ये भारत में दिखाई नहीं देगा, इसलिए भारत के लोगों को टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है।
भारत में नहीं दिख रहा है, इसलिए शास्त्रों के अनुसार भारत में सूतक के नियम भी लागू नहीं होंगे। तो आइए आपको बताते हैं कि ये ग्रहण दिखाई कहां-कहां देगा। तो ये सूर्य ग्रहण कंबोडिया, चीन, Malaysia, Fiji, Japan, Singapore, Thailand, Australia, New Zealand, Vietnam और इंडोनेशिया में दिखाई देगा। आइए आपको बताते हैं कि ये सूर्य ग्रहण किस राशि और किस नक्षत्र में लग रहा है, कौन से राशि वालों को थोड़ा सा ज्यादा सावधान रहने की जरूरत है। तो देखिए, ये सूर्य ग्रहण मेष राशि और अश्विनी नक्षत्र में लग रहा है। तो जाहिर है मेष राशि में लग रहा है तो मेष राशि वाले बहुत सावधान रहे। और सूर्य की राशि होती है सिंह राशि, तो सिंह राशि वाले लोगों को भी आगे आने वाले कम से कम एक महीने तक सावधान रहना चाहिए। तो ये दोनों राशि वालों के लिए सलाह है कि कम से कम एक महीने तक विशेष रूप से सावधान रहें, कोई बड़े फैसले जल्दबाजी में ना करें, धैर्य से सोच समझकर डिसीजन लें, लड़ाई झगड़े में किसी से ना उलझें, अपने फाइनेंशियल डिसीजन किसी एक्सपर्ट की सलाह से करेंगे तो अच्छा रहेगा और अपने स्वास्थ्य का ख्याल रखें। बाकी राशि वालों को बहुत ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। अब आपको बताते हैं कि ये सूतक क्या होता है। तो देखिए, धार्मिक मान्यताओं के अनुसार जो सूर्य ग्रहण है इसका सूतक काल ग्रहण शुरू होने के 12 घंटे पहले शुरू हो जाता है और जो चंद्र ग्रहण है, चंद्र ग्रहण का सूतक 9 घंटे पहले शुरू हो जाता है। और सूतक समाप्त कब होता है? जैसे ही ग्रहण समाप्त होता है वैसे ही सूतक काल भी समाप्त हो जाता है। जो सूतक काल का समय है वो शुभ नहीं माना जाता है, इसलिए सूतक काल में कोई भी मांगलिक कार्य, शुभ कार्य नहीं किए जाते हैं। क्योंकि ये ग्रहण भारत में नहीं दिखाई देगा, इसलिए भारत में सूतक के नियम भी नहीं लागू होंगे, तो सूतक नहीं माना जाएगा। मंदिरों के कपाट खुले रहेंगे, आप अपनी दिनचर्या जैसी रखते हैं उसी तरह की दिनचर्या रख सकते हैं। चलिए अब बात करते हैं आपकी राशि की। सबसे पहले बात मेष राशि की। मेष राशि वाले अपने मन को भटकने ना दें, कंसंट्रेशन को बना करके रखें, टेंशन मन में ना पालें, कोई बड़ा लेन देन आज करने से बचें, किसी पर क्रोध ना करें, लंबी दूरी की यात्रा आज ना करें। शुभ रंग मरून। उपाय गायत्री मंत्र का जाप करें।
वृष राशि, अचानक धन लाभ वृष राशि वालों को होगा। अनजान लोगों से मीटिंग होगी। नौकरी परिवर्तन करने से बचें। शत्रुओं पर विजय मिलेगी। शुभ रंग सफेद। उपाय, किसी गरीब को पीला फल दान करें। मिथुन राशि, संतान से सुख प्राप्त होगा। आपकी योजनाएं सफल होंगी। नया कार्य शुरू करने के लिए अनुकूल समय है। आपका मान यश बढ़ेगा। शुभ रंग पीला। उपाय, भगवान कृष्ण को मिश्री का भोग लगाएं। कर्क राशि, घर में सुख शांति बढ़ेगी। परिवार के लोगों से संबंध मधुर होंगे। छात्र पढ़ाई छोड़कर दूसरी चीजों में ज्यादा ध्यान ना दें। अपनी सेहत का ख्याल रखें। शुभ रंग क्रीम। उपाय, भगवान कृष्ण की आरती करें। अब वक्त हो गया है आज के सवाल का। यदि आपके मन में भी कोई सवाल है तो आप भी पूछ सकते हैं। उसके लिए आप अपनी बर्थ डिटेल, जन्म की तारीख, जन्म स्थान, जन्म समय लिखिए और सवाल लिखकर कमेंट में छोड़ दीजिए। वहां से हम आपके सवाल उठाएंगे और आगे आने वाले कार्यक्रम में शामिल करेंगे। अभी जिनका सवाल ले रहे हैं उनका नाम है विशाल सिंह। विशाल सिंह जी ध्यान से सुनिएगा। इनकी डेट ऑफ बर्थ है 9 अप्रैल उन्नीस सौ तिरासी, आठ बजकर पचास मिनट लखनऊ का जन्म है। विशाल सिंह जी का सवाल ये है कि इन्हें जॉब में प्रमोशन कब मिलेगी। विशाल जी, जो आपने बर्थ डिटेल बताई है उस आधार पर आपकी कुंडली तैयार है। अभी आपकी कुंडली आपको दिखाते हैं। आपकी वृष लग्न की कुंडली है और कुंभ राशि है। आपका जन्म धनिष्ठा नक्षत्र के चतुर्थ चरण में हुआ है। इस समय आपकी शनि की महादशा चल रही है जो जून 2017 से शुरू हुई है और ये जून 2036 तक चलेगी। और शनि की महादशा में केतु की अंतर्दशा चल रही है जो मार्च 2023 से शुरू हुई है और ये अप्रैल 2024 तक चलेगी। जॉब में प्रमोशन कब मिलेगा? आइए पहले आपकी कुंडली आपको दिखाते हैं।
फिर आपके सवाल का जवाब देते हैं। देखिए, आपकी कुंडली में जहां ये दो नंबर लिखा हुआ है, ये है वृष लग्न, और वृष लग्न का स्वामी शुक्र एक डिग्री का बैठा हुआ है लग्न में। दसवें घर का स्वामी है शनि, और दसवें घर का स्वामी शनि छठे घर में चला गया है आठ डिग्री का वक्री होकर के, और ये शनि भाग्य का ही भी स्वामी है। और सातवें घर में बैठे हुए हैं बृहस्पति देव सत्रह डिग्री के वक्री होकर के। आपकी कुंडली के हिसाब से अप्रैल 2024 से प्रमोशन का योग बन रहा है और आगे आने वाले एक साल के अंदर यानी साल 2024 में आपको प्रमोशन मिल जाएगा। उपाय क्या करना है, उपाय नोट करिए। पहला उपाय, सवा ग्यारह रत्ती का अमेरिकन डायमंड शुक्रवार के दिन इंडेक्स फिंगर, ये रिंग फिंगर में धारण करें। इसको रिंग फिंगर बोलते हैं ना, सबसे छोटी उंगली की जो बगल वाली है, इसमें धारण करें सोने की अंगूठी में। दूसरा उपाय, हर शनिवार के दिन कम से कम आठ गरीबों को कुछ खाने की चीजें दान करें। आप उन्हें पूरा भोजन दे सकते हैं और या कोई खाने की चीज डोनेट कर सकते हैं। क्वांटिटी इतनी हो कि जो खाए उसका पेट भर जाए। तो ये दो उपाय करना शुरू करिए, भगवान की कृपा से बहुत जल्दी आपकी इच्छा पूरी होगी और जो बाधाएं आ रही हैं वो दूर हो जाएंगी। आपके जीवन में प्रॉस्पेरिटी बढ़ेगी, धन बढ़ेगा, सुख सुविधाएं बढ़ेंगी। चलिए आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं अगली राशि सिंह राशि की। सिंह राशि वाले क्रोध से बचें, अपनी सेहत का ख्याल रखें, परिवार वालों से ना उलझें, व्यापारिक कार्यों में खर्च बढ़ेगा। शुभ रंग केसरिया। उपाय, गाय को हरा चारा खिलाएं। कन्या राशि, प्रॉपर्टी से लाभ होगा, लोग आपकी बातों से आकर्षित होंगे, समाज में आपका यश और बढ़ेगा। ऑफिस में तनाव रहेगा, क्रोध ना करें। शुभ रंग गुलाबी। उपाय, भगवान कृष्ण की आरती करें। तुला राशि, धन की प्राप्ति के लिए किए गए प्रयास सफल होंगे, मन की चिंता दूर होगी, करियर में उन्नति के अवसर सामने आएंगे, अचानक खर्चों में बढ़ोतरी होगी। शुभ रंग पीला। उपाय, किसी गरीब को आटे का दान करें।
वृश्चिक राशि, सुख सुविधाओं में बढ़ोतरी होगी। विदेश से संबंधित कार्य लाभ दिलाएंगे। स्वभाव में विनम्रता रखें तो आपके लिए अच्छा रहेगा। अब आपके खर्चे बढ़ेंगे, खर्चों को कंट्रोल करिए। शुभ रंग हल्का लाल। उपाय, भगवान कृष्ण की आरती करें। अब वक्त हो गया है एक और सवाल लेने का। यदि आपके मन में भी कोई सवाल हो तो आप भी पूछ सकते हैं। उसके लिए आप अपनी बर्थ डिटेल, जन्म की तारीख, जन्म स्थान, जन्म समय लिखिए और सवाल लिखकर कमेंट में छोड़ दीजिए। वहां से हम आपके सवाल उठाएंगे और आगे आने वाले कार्यक्रम में शामिल करेंगे। अभी जिनका सवाल ले रहे हैं उनका नाम है डिम्पल तिवारी। डिम्पल तिवारी जी ध्यान से सुनिएगा। इनकी डेट ऑफ बर्थ है 5 नवंबर उन्नीस सौ संतानवे, रात को 9 बजे देहरादून का जन्म है। डिम्पल का सवाल यह है कि इनकी मैरिज कब होगी। डिम्पल जी, जो आपने बर्थ डिटेल बताई है उस आधार पर आपकी कुंडली तैयार है। अभी आपकी कुंडली आपको दिखाते हैं। आपकी मिथुन लग्न की कुंडली है और धनु राशि है। आपका जन्म पूर्व आषाढ़ा नक्षत्र के तृतीय चरण में हुआ है। इस समय आपकी मंगल की महादशा चल रही है जो अप्रैल 2022 से शुरू हुई है और ये अप्रैल दो हज़ार उनतीस तक चलेगी। और मंगल की महादशा में राहु की अंतर्दशा चल रही है जो सितंबर 2022 से शुरू हुई है और ये अक्टूबर 2023 तक चलेगी। आइए आपकी कुंडली आपको दिखाते हैं। देखिए, आपकी कुंडली में जहां ये 3 नंबर लिखा हुआ है ये है मिथुन लग्न और मिथुन लग्न का स्वामी बुध यहां जाके बैठ गया है छठे घर में 3 डिग्री का और ये अस्त है। मैरिज के लिए देखते हैं सेवेंथ हाउस, सातवें घर का स्वामी है बृहस्पति और बृहस्पति जाके बैठ गया है अष्टम स्थान में 19 डिग्री का। और सातवें घर में बैठे हुए 3 ग्रह शुक्र, चंद्रमा और मंगल। आपकी कुंडली के हिसाब से अक्टूबर 2023 से सितंबर 2024 के बीच में शादी का योग है।
आप मांगलिक हैं, मांगलिक लोगों की शादी थोड़ा सा विलंब से होती है, इसलिए टेंशन मत लीजिएगा, होती जरूर है। तो ये जो टाइम पीरियड आपको बताया अक्टूबर 2023 से सितंबर 2024, ये नोट कर लीजिए, इस बीच में शादी हो जाएगी। अभी से पॉजिटिव सोच के साथ जो अच्छे रिश्ते आते हैं उनमें से जो बेस्ट आपको लगे वो आप सेलेक्ट करना शुरू करें। उपाय क्या करना है, उपाय नोट कर लीजिए। पहला उपाय, हर बुधवार के दिन हरे फल का भोग भगवान गणेश को लगाकर गरीबों को प्रसाद बांटें। दूसरा उपाय, हर बृहस्पतिवार के दिन चने की दाल भिगो करके कम से कम एक किलो चने की दाल भिगो दीजिए, उसको दो पार्ट में करिए और उसमें एक एक पीस गुड़ रख करके गौ माता को खिला दीजिए। दो गौ माताओं को खिलाना है। ये दो उपाय रेगुलर करना है और इसके साथ ही भगवान शिव की पूजा प्रतिदिन करना है। प्रतिदिन भोलेनाथ को जल चढ़ाइए, पीले रंग का तिलक लगाइए, बेलपत्र अर्पित करिए और आरती करिए। उसके बाद हाथ जोड़कर प्रार्थना करिए कि विवाह में जो बाधाएं आ रही हैं उनको दूर करें और आपकी अच्छी शादी हो जाए। चलिए आगे बढ़ते हैं और अब बात कर लेते हैं अगली राशि धनु राशि की। धनु राशि वालों के करियर में तरक्की के अवसर आपको मिलेंगे, धन की प्राप्ति होगी, अधिकारियों से सहयोग प्राप्त होगा, लंबी दूरी की यात्रा ना करें। शुभ रंग पीला। उपाय, किसी गरीब को पीले फल दान करें। मकर राशि, मैनेजमेंट क्षमता आपकी और बढ़ेगी, काम को लेकर व्यस्तता रहेगी, नौकरी में प्रमोशन का योग है, मित्रों से मदद मिलेगी। शुभ रंग सफेद। उपाय, भगवान विष्णु की आरती करें। कुंभ राशि, धन लाभ का योग है, प्रॉपर्टी में निवेश से फायदा होगा, काम में आ रही रुकावटें दूर होंगी, जीवन में सुख शांति बढ़ेगी। शुभ रंग क्रीम। उपाय, भगवान कृष्ण को माखन मिश्री का भोग लगाएं। मीन राशि, कहीं दूर से धन आगमन के रास्ते बनेंगे, दिन भर किसी काम में आप व्यस्त रहेंगे, नए लोगों से मुलाकात होगी, अपने खर्चों को कंट्रोल करें। शुभ रंग पीला। उपाय, भगवान विष्णु की आरती करें।
अब वक्त है आज के उपाय का। सूर्य ग्रहण के नेगेटिव प्रभाव से बचने के लिए ये उपाय करिए। क्या करना है आपको? ग्रहण के बाद स्नान करें। स्नान करके जो चीजें आपको बता रहे हैं इनका दान करना है। आटा, चावल, दाल, घी, गुड़, नमक। कम से कम दो किलो आटा ले लें, एक किलो चावल ले लें, आधा किलो दाल ले लें, थोड़ा सा सौ ग्राम, अगर आपका बजट अच्छा है तो ढाई सौ ग्राम घी ले लें, एक किलो गुड़ ले लें, एक पैकेट नमक ले लें। ये सामग्री लें और सबको पैक करके किसी ज़रूरतमंद व्यक्ति को कुछ दक्षिणा रख करके दान कर दें। ग्रहण के बाद किया गया ये दान आपको ग्रहण के नेगेटिव प्रभाव से बचाएगा। तो आज के लिए बस इतना ही। आगे कल फिर होगी आपसे मुलाकात। आपके तारे आपका दिन बनाएंगे, जीवन में खुशियां लाएंगे। नमस्कार।